दिल दहला देने वाला हादसा हुआ है और बड़ी खबर वहीं से आ रही है। एक घर में पांच लोगों के शव मिले हैं। एक ही परिवार के पांच लोगों के ये बताए जा रहे हैं शव। घर के अंदर बदबू आने के बाद लोगों को पता चला, जब घर के दरवाजा तोड़ा गया तब पता चला कि अंदर पांच लोग मृत हैं। आपको बता दें कि दिल्ली के भजनपुरा से ये बड़ी खबर आ रही है, जहां पे एक ही परिवार के पांच लोगों का शव मिला है और एक ही परिवार की पांच लोगों का शव मिलने से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। एक ही परिवार के पांच लोग ये बताए जा रहे हैं। भजनपुरा से दिल दहला देने वाली खबर ये सामने आ रही है। घर में बदबू आने के बाद पता चला कि घर के अंदर क्या कुछ हो रहा है, जब दरवाजा तोड़कर लोग अंदर घुसे तो। आपको बता दें कि भजनपुरा से बड़ी खबर आ रही है, जहां पर एक ही परिवार के पांच लोग मृत पाए गए हैं। पति पत्नी और तीन बच्चों के शव मिले हैं। वहीं हमारे सहयोगी अमित जुड़े हैं हमारे साथ इस खबर पर विस्तृत जानकारी के साथ। तो अमित, जिस तरीके से पांच लोगों के शव मिले, पूरा मामला क्या बताया जा रहा है? क्या कोई पुलिस अधिकारी कुछ कह रहा है इस मामले पर?
देखिए, अभी फिलहाल पड़ोसियों की तरफ से जब सूचना मिली उसके बाद पुलिस दाखिल हुई, फिर पुलिस ने वहां पे शव जो है वो पांच शव एक घर में मिले हुए हैं, जिसमें हस्बैंड वाइफ और उनके तीन बच्चे बताए जा रहे हैं। हालांकि किस वजह से ये सुसाइड केस है या कुछ और है, क्योंकि अभी पुलिस पहुंची है कुछ देर पहले, अब मामले की इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। आर्थिक तंगी के हालात भी यहाँ पे बताए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक इन्वेस्टिगेशन में कुछ भी पुलिस ने क्लियर नहीं किया है। आपसे कुछ देर बाद जो है स्थिति क्लियर होगी कि आखिर क्या कुछ पूरा मामला है। जी
जी अमित, वहीं जिस तरीके से कहा जा रहा है कि घर से बदबू आने के बाद पड़ोसियों ने पुलिस को सूचना दी थी, तो क्या ये आत्महत्या का मामला एक दो दिन पहले का हो सकता है, क्योंकि शव से बदबू आने लगी थी?
जी बिल्कुल, देखिए वही मैं बात कर रहे थे कि यहाँ पे जो पड़ोसियों ने उन्होंने सूचना दी कि किस तरह से घर जो है लगातार लॉक था और लोगों को भी इस बात का अंदेशा नहीं था कि इसके इस घर के अंदर पांच पांच शव मौजूद है। लेकिन जो पहली स्थिति दिखाई पड़ रही है उसमें ज्यादातर यही बात की जा रही है कि ये सुसाइड का मामला हो सकता है, लेकिन चूंकि अब सबको पोस्टमार्टम किया जाएगा और उसके बाद फिर पुलिस अपनी रिपोर्ट दिखा, पुलिस की रिपोर्ट सामने आएगी और उस, उस तब तक से क्लियर होंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि चाहे वो सुसाइड हो या हत्या हो, लेकिन ये काफी टाइम हो गया इन शवों को और यही वजह थी कि इन शवों से जो बदबू है आने लगी थी और उसके बाद पड़ोसियों ने सौ नंबर पे फोन किया, पुलिस को बुलाया, पुलिस मामले की जांच कर रही है। जी
जी अमित, वहीं मौके पर पुलिस के अधिकारी भी मौजूद है, तो क्या आपने किसी अधिकारी से बात कर कोई जानकारी लेने की कोशिश की?
देखिए, जब यहाँ पे लोगों लोगों से बात हुई, जो अधिकारियों से बात हुई, तो अधिकारी कह रहे हैं कि वो मामले की छानबीन कर रहे हैं। पुलिस भी आनन फानन में किसी बात को नहीं बताना चाहती। हालांकि पड़ोसी जरूर इस तरह का शक जाहिर कर रहे हैं कि हो सकता है आर्थिक तंगी के चलते इस तरह का काम किया गया हो और रात में पूरे परिवार ने सुसाइड अटेम्प्ट किया हो। लेकिन चूंकि मामला जो है वो जांच का विषय है, तो पुलिस जो है जब तक मामले की जांच नहीं करती तब तक आधिकारिक रूप से कुछ कहने की स्थिति में नहीं है और यही अधिकारी जो है वो लगातार बोल रहे हैं। जी।
जी अमित, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए।